Saukane Saukane Punjabi latest teaser release हो चुका है। AmmyVirk हमें इसमें देखने को मिलेंगे। AmmyVirk 2018 में किस्मत, 2021 में किस्मत 2, 2020 में सूफना, 83 हाल ही में उन्होंने बॉलीवुड में मूवी की थी। पुआदा उन्होंने Punjabi movie ज़बरदस्त हिट रही थी, निक्का निक्का जैलदार 2016 में। तो एक के बाद एक बड़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर movies देने के बाद सिर्फ और सिर्फ पंजाबी में ही नहीं, आ, हिंदी इंडस्ट्री में भी उन्होंने काफ़ी बड़ी बड़ी हिट दे दी है। Bhuj the pride of India में भी हमें देखने को मिले। तो इन सभी कुछ कॉमेडी तो कुछ बॉलीवुड कुछ पंजाबी, इन सभी movies को हिट देने के बाद AmmyVirk फिर से ज़बरदस्त टीज़र लेकर के आए। Saukane Saukane मूवी में हमें AmmyVirk के साथ साथ SargunMehta और देखने को मिलेगी निम, Nimrat खैरा, सॉरी प्रोनाउंसिएशन अगर गलत होगी तो माफ़ कीजिएगा, Nimrat खैरा और SargunMehta और साथ ही साथ AmmyVirk. टीज़र में हमें बहुत कुछ देखने को मिला और उस छोटे टीज़र में हमें इस मूवी की कहीं ना कहीं एक स्टोरी लाइन समझ आ गई और ये भी देखने को मिला कि मूवी कॉमेडी से भरी होने वाली है। डायरेक्टर अमरजीत सिंह इसमें हमें देखने को मिले और अमरजीत सिंह, मैं आपको बता दूं, हौसला रख जैसी बड़ी मूवी, ब्लॉकबस्टर मूवी के डायरेक्टर रह चुके हैं। काला शाह काला ये भी ज़बरदस्त हिट रही थी, झाले, तो कहीं ना कहीं बड़ी बड़ी movies हिट दे चुके हैं। तो ये भी एक अच्छे खासे एक्सपीरियंस्ड पंजाबी डायरेक्टर। और अगर हम टीज़र की बात करें तो AmmyVirk चेयर पे बैठे होते हैं, सामने SargunMehta बैठी होती है और भी कुछ लोग बैठे होते हैं। बात चली होती है प्रधानी की, मैं प्रधान होने से पहले जो है, मैं तुम्हारा पति होने से पहले कि एक प्रधान भी हूँ। तो इन दोनों के बीच डिस्कशन चलती है जहाँ पे वो कहते हैं कि भाई तू इसको भी लेकर के आ गया। आ, दोनों आपस में लड़ जाती है AmmyVirk के पीछे। आ, यहाँ पे बातों बातों में नम्रता जो है उसे माँ कह देती है SargunMehta को, तो SargunMehta कहती है कि भाई मैं अगर थोड़ा मेकअप शेकअप कर लूँ ना तो तेरे से ज़्यादा जवान लगूंगी। तो कहीं ना कहीं इस तरह से डायलॉग है। और ये जो स्टोरी है ये मेनली डिपेंड कर रही है कि AmmyVirk जो है वो इन दोनों के साथ किस तरह से शादी की। अब मुझे शायद इतना ही समझ आया अभी, क्योंकि पंजाबी पूरी प्रॉपर पंजाबी में चल रही थी। तो AmmyVirk यहाँ पे कह रहे कि भाई तू तो कह रही थी कि अगर मेरी एक आ, मेरी एक साथ में क्या कहते हैं, क्योंकि AmmyVirk ने आ, दो शादियाँ कर ली हैं, तो अगर एक होगी तो वो मेरे साथ लड़ेगी, अगर दो होगी तो वो मेरे लिए लड़ेगी। तो कहीं ना कहीं ये सब हमें इस टीज़र में देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे सौकन, Saukane Saukane बिल्कुल सही मूवी का नाम रखा है। तो सौकन जो है वो आ चुकी है घर में, अब इन दोनों के बीच लड़ाई हो रही है। AmmyVirk इन दोनों को कैसे संभालते हैं पूरी मूवी में ये देखने को मिलेगा। और इन दोनों के बीच जो लड़ाइयाँ होती हैं वो कैसी कैसी लड़ाइयाँ होती हैं, किस किस बात को लेकर के लड़ाइयाँ होती हैं, वो सब हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे टीज़र।
काफ़ी कॉमेडी भरा था और छोटे से टीज़र में इस तीस सेकंड या एक मिनट के टीज़र में भी हमें कहीं ना कहीं ये हंसा गया टीज़र। तो मूवी में ऑफ कोर्स अगर इसी पेस की मूवी रहती है, स्टोरी लाइन में दम रहता है, तो डेफिनेटली ये मूवी बॉक्स ऑफिस में बड़ा कमाल करेगी और काफ़ी समय के बाद, काफ़ी बड़ी बड़ी हिट movies देने के बाद AmmyVirk फिर से हमें हंसाते हुए थिएटर्स में नजर आएंगे। आपने अगर ये टीज़र देखा तो आप मुझे बताएं कि आपको क्या एक्सपेक्टेशंस है इस मूवी से। टीज़र में तो फुल ऑन कॉमेडी ये मूवी लग रहा है, आ, क्या इसमें कुछ इमोशनल एंगल भी रहने वाला है या नहीं, आ, वो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। हालांकि जब ट्रेलर रिलीज़ होगा तब हमें साफ़ हो जाएगा कि मूवी की डायरेक्शन मेनली कहाँ को जा रही है, लेकिन टीज़र बहुत ही अच्छा था आ, और इस मूवी से मुझे काफ़ी स्कोप है कि पंजाबी इंडस्ट्री को एक और बड़ी हिट मिलेगी, ब्लॉकबस्टर मिलेगी। लास्ट टाइम जो बड़ी ब्लॉकबस्टर दे के गए थे वो दिलजीत दोसांझ दे करके गए थे। तो अब देखते हैं कि AmmyVirk इस मूवी से कितना लोगों को हंसाते हैं और बॉक्स ऑफिस में कितना बड़ा कमाल करके जाते हैं। सब्सक्राइब करें Latest update जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।